cooker की एक सीटी में बनाएँ नए तरीके से भिंडी की बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी जो आपको बहुत पसंद आएगी। तो चलिए बनाते हैं। bhindi ki sabji बनाने के लिए हमने यहाँ पर 200 ग्राम भिंडी को धो करके सुखा लिया था। इसके बाद इसे ऊपर और नीचे से थोड़ा थोड़ा काट करके ऐसे कट कर लिया है। जो बड़ी भिंडी थी उसके हमने दो टुकड़े किए हैं और जो छोटे साइज़ की भिंडी थी तो बस उसको सिर्फ ऊपर और नीचे से ही कट किया है थोड़ा सा। दो प्याज को चार टुकड़ों में काट के हमने पेटल्स निकाल लिए हैं। अब एक प्याज को हम रफली चॉप करके मिक्सी के जार में डालेंगे। इसमें डालेंगे एक चम्मच धनिया के बीज, तीन चार लाल मिर्च और कुछ खड़े गरम मसाले डाल दिए हैं। तो खड़े गरम मसाले आप अपनी पसंद के हिसाब से डाल सकते हैं और बस इसे दरदरा पीस लेना है। तो ये देखिए कुछ इस तरह का हमें इसे पीसना है, बहुत ज़्यादा महीन नहीं पीसना है। अब यहाँ पर गैस पे हमने रखा है cooker और इसमें हम डालेंगे वन टेबल स्पून तेल। सिर्फ वन टेबल स्पून ही हम तेल डालेंगे और इसमें हम अपनी ये भिंडी डाल देंगे, चुटकी भर हल्दी पाउडर और चुटकी भर लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। साथ ही साथ हम इसमें थोड़ा सा नींबू का रस डालेंगे। ऐसा करने से क्या होगा कि हमारी भिंडी में बिल्कुल भी लेस नहीं आएगा। और बस अब हमें इसे पका लेना है, थोड़ा सा भून लेना है। तो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होने तक नहीं पकाना है, बस तीन से चार मिनट तक हम इसे पका लेंगे। फिर हम इसमें प्याज डाल देंगे, जो प्या-, प्याज के हमने जो पेटल्स निकाले थे, और इसको भी हम थोड़ा भूनेंगे। ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि प्याज हल्की सी क्रंची ही अच्छी लगती है। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, भिंडी हमारी थोड़ी सी पक चुकी है, यानी कि हल्की सॉफ्ट हो चुकी है, भुन चुकी है। अब हम क्या करेंगे कि इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब एक कटोरी में हम लेंगे लगभग तीन बड़े चम्मच दही और इसमें डालेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर और एक चम्मच हमने किचन किंग मसाला लिया है। आप किचन किंग मसाला की जगह गरम मसाला भी ले सकते हैं। और बस यही बेसिक मसाले इसमें डालने हैं और मसालों को अच्छे से दही में मिक्स कर देना है और दही को अच्छे से फेंट लेना है। ये देखिए कुछ इस तरीके का हमारा ये दही और मसालों का पेस्ट तैयार है। अब उसी cooker में हम लगभग टू थ्री टेबल स्पून के जितना तेल और डालेंगे। तेल गरम हो जाएगा, एक चम्मच जीरा, चुटकी भर हींग डाल देंगे। और जब जीरा भुन जाएगा, जो हमने प्याज और सूखा धनिया, लाल मिर्च का पेस्ट तैयार किया था वो इसमें डाल देंगे। आप चाहें तो पीसते टाइम इसमें अदरक लहसुन भी डाल सकते थे, बट मैंने सिर्फ प्याज को ही पीसा है क्योंकि अब हम इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच अदरक और लहसुन, जिसे हमने एकदम फाइन चॉप करके डाला है।
इसे भी हम भून लेंगे जिससे कि लहसुन और अदरक का कच्चापन ख़त्म हो जाए। तो सारी चीज़ें बढ़िया से भुन चुकी हैं। अब हम आँच को धीमा कर देंगे और इसमें हम दही और मसालों का पेस्ट डाल देंगे। और इसे लगातार चलाते हुए हमें मसाले को भूनना है जब तक कि मसाला अच्छे से तेल ना छोड़ दे। तो देखिए इस तरह से चलाते हुए इसे पका लीजिए। जो कटोरी में थोड़ा सा दही और मसालों का पेस्ट लगा था तो मैंने थोड़ा पानी डाल करके उसे भी निकाल के इसी में डाल दिया है। और आप देख सकते हैं कि मसाला जो है धीरे धीरे भुन रहा है और बढ़िया से भुन चुका है। ऑयल एकदम अलग हो गया है। तो इस तरह से दही डालने से सब्ज़ी का जो कलर है वो बहुत अच्छा आता है। अब हम इसमें डाल देंगे अपने भिंडी और प्याज और साथ ही साथ हमने एक टमाटर को, दो छोटे साइज़ के टमाटर थे, उनको दो दो टुकड़ों में काट के डाला है। हमें इसमें टमाटर को बारीक नहीं काटना है, बस ये इस तरह से बड़े बड़े टुकड़े में टमाटर होते हैं तो देखने में बहुत अच्छे लगते हैं। अब इस पॉइंट पे हम इसमें स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। तो मैं यहाँ पर आज ग्रेवी वाली भिंडी बना रही हूँ, आप चाहें तो सूखी भिंडी भी इसी तरह से बना सकते हैं, बस उसमें आपको पानी नहीं डालना है। तो अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे। तो लगभग आधा कप से थोड़ा सा ज़्यादा हमने पानी डाला है और बस फ्लेम को हम कर देंगे तेज़, cooker का ढक्कन बंद करेंगे और हाई फ्लेम में हमें इसे सिर्फ एक सीटी आने तक पकाना है। इस बात का ध्यान रखिएगा, नहीं तो आपकी जो भिंडी है वो ओवर कुक हो जाएगी। तो एकदम तेज़ आंच में एक सीटी आने के बाद गैस बंद कर दीजिए। और ये देखिए प्रेशर ख़त्म हो गया है, भिंडी कितने बढ़िया से पक चुकी है और बिल्कुल भी टूट नहीं रही है, बहुत अच्छे से सॉफ्ट भी हो चुकी है। और ये देखिए ग्रेवी भी बहुत ही शानदार है। तो आप इस सब्ज़ी को ज़रूर बनाइएगा, गर्मा गर्म रोटी के साथ खाइए या चावल के साथ खाइए, आपको बहुत पसंद आएगी। इस रेसिपी की ख़ास बात यह है कि वैसे तो bhindi ki sabji सूखी बनती है तो उसमें अलग से दाल बनाने की ज़रूरत पड़ती है, बट अगर आप इस तरह से bhindi ki sabji बनाएंगे तो आपको दाल भी बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, रोटी इससे आप बहुत ही अच्छे से खा लेंगे। तो सब्ज़ी को हमने सर्विंग प्लेट में निकाल लिया है और आप देख सकते हैं सब्ज़ी कितनी बढ़िया लग रही है। इसे आप रोटी या चावल के साथ खाइए, आपको बहुत पसंद आएगी। रेसिपी कैसी लगी मुझे फीडबैक में ज़रूर बताइएगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।